अज हमारा टॉपिक है वो है लिपिड्स का लिपिड्स की अगर बात करें तो यहां पर इनकी डैफिनेशन होती है कि लिपिड्स हैटरजनेस ग्रूप of compound होते हैं कि इसमें क्या होगा दो डिफरेंट टाइप क्या होंगे functional group होंगे दो डिफरेंट क्या होंगे कमपाउंड होंगे जिनकों हमने कमबाइन किया होगा वो अलग रहके भी और कमपाउंड होते हैं अगर उनको जोड़ दिया जा तो एक नई टाइप का कमपाउंड बनता है जिसको क्या कहते हैं लिपिट कहते हैं और वो क्या होते हैं हेट्रोजिनस कमपाउंड होते हैं अब यह पानी में हल नहीं होते हैं यह जो allah History अब कर दूएंगे।ink के नहीं कि लिए वजिए को जिये दरा दूए लिपीट डिल्राइब हो अनई यहां भी कहते हैं कि लिपिड्स होते हैं अगर हम देखें अगर केमिस्ट्री को इलावा वैसे रियल लाइफ के देखें ब्रॉड स्पेक्ट्रम में देखें तो जितने भी और फैट्स होते हैं लेकिन आगे हम पढ़ें कुछ टाइपस ऐसी भी कि जो फैट्स तो नहीं क्यावाः देखें को टो यहां पर उसके पहल Scottishry अंते यहां कहां पर होते हैं क्या क्या हमें फाइदा देती होते हैं ़किंड़ टाइब काशनी के अपने हैं पर गुद एंच सोर्स होते हैं कि जितनी मैं करब हथे लिपेड और प्रोटीन यह तिन से में क्या मिलती है इनर्जी मिलती है उसमें सबसे हाइस अब इनर्जी से मिलती है तो यह सोर्स होती है जब इनको हम क्या करते हैं कंजूम करेंगे 2. they are the structural component of the cell membrane की हर cell membrane के दर कह रहता है दो चीज़े होती है हमने में एक आपिक मे बढ़ा था कि वहाँ पे क्या होता है इस फॉस्फो लिपीड्स होते हैं या निकि यह लिपीड्स होते हैं साथ क्या होती है उसमें लगे होते हैं that lipids और protein के तर्म्यान के mixr का बनना होता है cell membrane होता है तो यह structure component पूर जितने भी cells होंगे सब के इंदर क्या होगा lipids की क्या होगी layer होगी जिससे क्या बनेगी cell membrane या all membranes हो बनेगी tail is a insulator Insulator के तॉर पे काम करेंगे कि इन में से current pass नहीं हो सकता current pass क्यों नहीं होता है कि अभी हमने इनकी property सबसे पहले ही definition में पड़ी थी कि यहार non-polar अगर polar नहीं होंगे तो current उसमें क्या होगा charges होते हैं क्योंकि इसमें charge नहीं होते हैं तो यह क्या होते हैं insulators होते हैं दो तरह की insulator यहां पर word होगा पहला insulator कौन सा होगा वो electrical insulator एक कौन सा होगा heat वाला insulator कि यह दोनों insulator की तरह काम करते हैं कि यह क्या करेंगे एक तो current जो होगा वो भी क्या होगा इन में से pass नहीं हो सकता second type insulation कौन से होती है heat से भी insulate करते हैं कि इन से क्या होता है heat आर पार नहीं गुजर सकती होती है उसकी मिसाल कुछ इस तरह बनती है कि oil में से current पास नहीं होगा वो electrical insulation होगा और second जो heat है वो हमारे पास क्या होगी कि जो बरफानी लाकों में रहते होते हैं उनकी body heat अगर loss हो गई रिमूव हो गई तो वो क्या होगा उनको ठंड लग जाएगी तो उनके ऊपर क्या होती है एक fat की layer लगी होती है चर्बी की layer होती है जिससे वो क्या होता है सर दिलागों में जिंदा रहते हैं electrical insulator भी और heat वाला insulator भी दोनर act होंगे they act as a lubricant and provide the protection lubricant के तोर पर यह काम करते है कि oils होते है slippery होते है तो इसलिए वो क्या करेंगे चीजों को protect करेंगे उनके उपर रगड पने से बचाएंगे मिसाल के तोर पर कि जो हमारी body है इसके उपर क्या होता है जब गर्मियां होती है जो क्या होता है sweat आ जाता है और उसके साथ क्या होता है तो तो यहां पर क्या होता है तो यहां पर क्या होगा वह lubricant होगा जो क्या करेंगे आपकी skin को उस जो पसीने की रगड है या आस-पास की चीज़ने उन से क्या करेंगा रखेंगा next point वाइटमेंस का कि जितने भी वाइटमेंस हैं अगर वो फैट सॉलबल हैं तो फिर क्या होगा हमें लिपिड्स की जुरहत होगी कि वो लिपिड्स क्या करेंगे उनको डिजॉल्व करेंगे फिर हम उसको जास कर सकेंगी और cell membrane की इरुदी पह क्या होता हगा है ? ہमनने पढ़ा है कि उसकी मेंब्रेर्न होगी किसी होगी लिपिड्स की बनी होगी तो जो सॉब्स्टांस लिपिड्स में डिजॉॉल्व होँगे वो cell membrane के पार जा सकते हैं मिसाल के तौर पे दो एक्जेम्पल्स हैं पड़ी कि अगर हम आलुओं के बारीक पीसिस बना लें और उसको एक पॉर्शन को उबाल लें और एक पॉर्शन को फ्राई कर लें तो दोनों में से फ्राई वाल इक टेंट ज्यादा अच्छा होगा तो इससे पता चलता है कि यह क्या करता है फ्लेवर को इंक्रीज करवाता है इसको आप टेस्ट करते हैं कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि जो कहते हैं हमें बॉइड वाले जादा अच्छा लगेंगे लेकिन अगर जर्ल व्यू देखा जाए सब का तो वहां भी क्या होता है जो फ्राइड होते हैं सबसे ज्यादा टेस्ट में इंक्रीज हो जाते हैं सेकंड पॉंट है पैलिटिबिलिटी क्या होता है कि अगर हम उबलेवर कोई भी चीज ओपड़ी अगर खा रहोंगे तो वह ब्लभी अखसान यह जाते हैं और कुछ केसी समिल ऊपना करती मिक्तर इंक्रीज हो जाते हैं जो हमारे पास और reflex ह्ते हैं और अचे में आब दो आपमें अंग किच इसकी सी बनताय 아 और चाहिये शरा हमिए पास ć बनताया चाहिए और सानित में उप्रिकलिकेशन आपना के तो यह संठी तरफ हम पहलत bought जेंब निक्थिकार जीन तरा ही दी है सबसे हैं तीन तरह की स्टक्टर पढ़ेंगे और यहां पे कौन-कौन से बांड यूज होगा हैं है तो सबसे पहले देखते हैं कि सिंपनल लिपिट्स होते हैं एस्टर होते हैं कि अलकोहल और फैटी एसटे की इसमें से जो मॉश्च गॉपन वली टाइप है वह ऐसी होती है गलिप्सरोल होती है यानि कि तीन O-H value होती हैं वह सबसे most common है उसको हम सबसे detail में बढ़ेंगे बाप्य और होगी जिसमें monohydric, dihydric, alcohols बगारा भी हो सकती हैं लेकिन इसमें से जो triglyceride वोली होगी सबसे most important type होगी तो ये वो होते हैं जो esters होते हैं कि इसके alcohols और fatty acids के Second lipid की type होते हैं यこれ कौन से होते हैं compound lipids कंपाउंस लिपिट्स क्या होते हैं combination होता है किसका simple lipids और उसमें कोई unit बदल दीया जाता hai other compounds के साथ other compounds वो क्या हो सकते है phosphate group हो सकता है protein हो सकते हैं या कोई और amino acids हो सकते हैं किसी भी और compound से अगर वो इस को तो क्या बन जाते हैं? compound lipids बन जाते हैं और थर्ड टाइप है हमारे पास कौँछी derived lipids? derived lipids क्या होते हैं? these are the compounds that are derived from compound lipids के इनको फंदर modify करके इनकी derivatives में convert का दिया जाए तो फिर हमारे पास इसी टाइप बन दिये जो कौँछी होते है? derived lipids की होती है प्रापर्टी थी लेकिन यहां पर वह बात करें तो यह वह लिपेट्स होंगे जो क्या होते हैं हमारे पास कि जो अथेंटिक जैफिनेशन जो लिपेट्स की बंतियों उसके उपर आते हैं होते हैं हैं है अब यहां पर हम देखें कि अच्छर कौन से होंगे फैटी असे होंगे अलकोहल सिय होगी दो क्लासिजोंगे होंगी जो मैंने बिताई हैं कौनपाइण triglyceride के जिसमें क्या होगा glycerol होगी और तीन fatty acids हुआ करेंगे waxes होगी जिसमें क्या होगा एक glycerol एक alcohol होगी या निके एक OH वाली alcohol होगी और उसकी क्या होगी आगे एक ही क्या लगाव होगा acid attached किया होगा पहली type को हम देखते हैं कौन सी triglyceride triglyceride के अगर बात करें तो यहां पर क्या होता है esters होते हैं glycerol के glycerol क्या होती है 3 OH वाली alcohol होती है जिसमें 3 consecutive OH के उपर 3 consecutive carbon के उपर और fatty acids उसके साथ जोड़ दिये जाते हैं fatty acids क्या होते हैं long chain acids होते हैं जिनके पास COOH उस C के पीछे बहुत सारे glycerol के यह क्या होते हैं acyl group acid के इसमें से acyl group लगता है और साथ alcohol के साथ bond बनाते हैं उसको क्या कहते हैं ester कहते हैं next आते हैं उसके structure के उपर जो हमारे पास triglyceride है या acyl glycerol है उसका structure क्या होता है कैसे बनता है अगर direct formula note करें तो याद किना मुश्किल हो जाता है कहीं पर भी student को एक step भी बीच में से भूल जाएगा आपको तो क्या होगा वो आपसे structure भी बनेगा तो जातर बहतर है जातर बहतर है कि आप पहले उसको rough में बना की चेक कर लें कि आप सहीवाना अब यहां में हम देखते है क्या चीज मैंने लिखी हुए है यह मैंने तीन acids लिखे है R कोई भी carbon chain है जो कि fatty acid मैंने बहुत लंबी chain होगी C O O H या निके acid R C O O H मैंने इसको open करके लिखा है फिर दूसरा acid मैंने को लिखा है R C O O H R C O O H तीन acid मैंने लिखे और तीनों क्या है fatty acid है जो R है यह बहुत लंबी chain है carbon वादी दूसरा मैंने लिखी है triglyceride बनाने की है तो यहां पर क्या होगी glycerol होगी इसका नाम क्या है मारे पास glycerol glycerol क्या होती है जिस पर 3 consecutive carbon पर यह propane वाला formula है और तीनों carbon के उपर क्या होगी है O-X group लगावे इसको क्या बोलते होता है glycerol बोलते होते है यह tri-hydric alcohol बोलते है अब यहां पर हम जग करेंगे इस alcohol को बनाने का त्रीका क्या होगा इसका structure भी आप लिखेंगे C तीनों लगाएंगे एक साइट उसकी O-H निकाल देंगे दूसरी साइट उसकी क्या लिखेंगे carbon की valency पूल कर देंगे 1-2, carbon की 4 होती है तो 2 hydrogen लगादेंगे इस carbon की अगर देखें तो कितनी है 1-2-3, 3 valency satisfied है 1 hydrogen add कर देंगे और इस carbon की अगर देखें तो 1-2 valency satisfied है और एक कम एपरी तो इसको क्या कर देंगे हम H2 करेंगे और यहां पर valency क्या होजेगी complete होजेगी next आपने जो करना है यहां इसके साथ ester linkage बनाती है ester linkage के अगर general concept देखेंगे acid क्या देता होता है alcohol या base क्या देता होता है OH देता होता है लेकिन इनके नाम क्या लिखा है अभी मैंने मैंचिन किया acyl glycerol का है acid का acyl group यहां ester formation के अंदर यूज होता है तो यहां पर reverse mechanism होगा कि यहां पर क्या है acid OH complete देगा तब उसका क्या बनेगा acyl बनेगा acyl जो होगा तो यहां पर मैंने इसलिए इनको green color से लिखा है जो हिस्से क्या हो रहे है रिमूव हो रहे है यह हिस्सा रिमूव हो जएगा और इनके दर्म्याद में bond बन जएगा यहां पर green color की जगह पे मैं क्या लगा तो दोनों को जोड़ दुआ अब यहां पर वही काम की आप reaction होगा और मैंने वही ऊपर से देखके लिखा है यहां से अगर आप फुछ से लिखेंगे first time लिखेंगे तो mix हो सकते हैं आपसे ऊपर से देखके आपने इसको लिखना है RCOO वह बना रिमूव हो गया तो आप RCOO O तक लिखेंगे RCOO O RC double bond O और एक तीसरी बाद उसको लिख देंगे फिर इस साइट से इसको देखके लिखना शुरू करेंगे 3 O लिखेंगे तो 3 O उसके सामने जोड़ दिए 3 carbon है तो 3 carbon जोड़ दिए most cases में students यह ली lines बूल जाते हैं कि यह वाला bond week में नहीं लिखा होता आपने सबसे जादे इस bond पे फोकस करना है कि यह सबसे एहम है यह वाला bond जोटा है students नहीं बनाते होते वो structure सारा wrong होता है आपका तो यहां पे यह वाला जो बाद है यह last भी शोग करना है remove यहां से क्या होगा है water remove होगा है 3 more water remove होगे है एक water यहां से बनेगा एक यहां से और एक यहां से बनेगा तो यह आपका किसका structure हो जाता है tri-glyceride structure होता है जो क्या होते है हमारे पास lipids की most basic most common type है जो आगे हम हर जगह भी पढ़ेंगे बार बार यह जितने भी types होगी इसका structure लाजनी आ रहा होगा तो इसलिए आपको सबसे पहले इसलिए structure को बनाने का तरीका भी आना चाहिए आगे जब रेक्शन को तोड़ने का पड़ेंगे तो इससी reaction को reverse कर देंगे तो इसलिए most important reaction है इसलिए इसलिए देखा कि उसमें ट्राइग लिस्ट राइड का तो ट्राइग लिस्ट राइड में अगर देखें तो यहां पर वही C double bond वह आर वदा हिस्सा लगावा था आर को हमने यहां पर डिसकास करना है कि इसका क्या मतलब होता है अब एक और तरीके से structure लिखा होते है नगे बुक्स के अंदर तो वहां पर पेपर के अंदर इस ताहरा का structure बहा दे तो यह भी किसका structure है lipid काही structure है इस तरह का structure क्या जगा बचाने के लिए यूज होता है कि यह जितने corners होते हैं इसको हम क्या कहते होते हैं कारबन होती है वहां पर ठीक है कि यह सारे corners किसको रप्रेशेंट करें number of carbon को रप्रेशेंट करें यहां पर देखती हैं कितने carbon है एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस और गयारा 11 carbon वाली किया बनिवे chain लगी हुई है चेलकिया है तो इस तरह की number of carbon होगे वह किस से होंगे यह कौन से कार्बन को रिप्रेसेंट कर रहे हैं, इस वाले कार्बन को रिप्रेसेंट कर रहे हैं, यह वले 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 कार्बन को रिप्रेस और हर कोर्मर के ओपर क्या लगा होता है और यह हमारे पास क्या रहती है complete benzeny की representation हो जाती है next आते हैं हमारे पास जो हमारे लिपिट्स थे इनके fatty acids की बात करते हैं उसको मुफ्ली properties देती है कौन कौन सी properties देते हैं physical property change हो जाती है fatty acids की मिसाल के तोर पे दो तरह की fatty acids होते हैं मारे पास एक unsaturated होते हैं एक saturated fatty acids होते हैं जो unsaturated होंगे वो क्या करेंगे उनकी definition अगर लिख नहीं हो आपने paper के अंदर को बहुत मुशूर बनते होते हैं saturated and unsaturated difference लिखने हैं तो unsaturated में क्या होगा they contain at least one double or triple bond यानिके इसमें unsaturation होगे उनके नाम से बहुचा रहे हैं यहां पर unsaturation है यानिके double या triple bond मुझूद है कम असकम eight होगा और अगर saturated की बाग है तो these fatty acids do not have any double or triple bond कि इसमें एक भी double a triple bond होगे यानिके इसके इंदर full saturation होगी सारे single bonds होगे कहीं वे भी double bond वाई property नहीं होगी double bond अगर जहां पर आएगा वो lipids क्या होगे हमारे पास liquid होगे room temperature के उपर ठीक है और जो हमारे पास क्या होगे saturated fatty acids होगे वो क्या होगे solid होगे जिस lipid के अंदर fatty acid saturated आजे मिसाल के कावर पर यह वादर fatty acid है यह क्या है saturated यह भी saturated और यह भी saturated तो अब यह जो lipids होगा solid होगा room temperature के उपर अगर यह सारे lipids के साथ fatty acid डिलाया है यह क्या हो unsaturated हो तो अब यह क्या होगा liquid होगा room temperature के उपर लेगिन कुछ lipids ऐसे भी आप पर रहेंगे जिसमें क्या होगा उसमें दो saturated आजेंगे और एक क्या होगा unsaturated होजएगा या एक saturated हो दो unsaturated होजएगा तो वो क्या होगा semi liquid होगा कि वो गरम करने पर क्या हो जाएगा अगर उसमें ज्यादा होंगे saturated तो वैसे solid रहा करेंगा हलका सगरम करने पर क्या होज़ेगा liquid होज़ेगा और अगर उसमें क्या होंगे जैसे यह दो क्या है पड़ी unsaturated है तो यह liquid रहा करेंगा लेकिन अगर बहुत जादा थंडा करेंगे तो फिर यह क्या होगा solid में convert मतलब क्या होगा कि इसमें एक double bond होगा काम उसका क्योंकि मोना का मतलब क्या होगा एक मिसाल अपड़ ओलीक एस्टिड ओलीक एस्टिड ओलीक एस्टिड जो होता है C17, X33, COOF उसके साथ लगा होगा होता है कारबन कितनी है 17 कारबनी चैन है उसकी अब इसका structure क्या होगा structure बनाने के लिए कैसे लिखेंगे हम इसके 17 कारबन लिख देंगे और साथ यहां कैसी OHR लिगा 17 कारबन कैसे है अपड़े यह साथ कारबन और साथ कारबन कितने होगे 14 15 16 और यह 17 कारबन होगे कारबन नुम्बर 9 के ओपर यहां पर यह जा लगा है double bond लगा है तो यह carbon number 9 पर इसका क्या कर देंगे double bond शो करने के लिए इसको दो हिस्सों में तोड़ा है वरनाम डिर्क यहां भी लिख सकते थे C17H33 लेकिन C17H33 के बिजाए में दिखाना था कि कौन सी carbon है जिसके उपर किया है double bond है तो इसका हल किया करना है इस structure को खोल के लिखना है जो structure बिल्कुल लेक जासे चल रहा है वहां पे इसको कर्डेंस करके कितना लिख देंगे जितने number of carbon आ रहे है जैसे 7 carbon तक bond बिल्कुल एक जासे चल रहा है तो हमके लिखेंगे CH2 और 7 उसके बाइर 7 लगा देंगे जहां पे bond की different type आ रहे होगे वहां पे उसको क्या करेंगे open करके लिख देंगे carbon down पे है तो यह carbon कितने है इसमें unsaturation है दूसरी मिसाल होती है इसकी तो types है वह कौन सी है polyonic acid या फिर कौन से polyunsaturated acids polyunsaturated fatty acids होते हैं वहां पे मिसाल किसके linoleic acid की मिसाल बनती है C17H31COOH यह double इसमें क्या होंगे दो जग़ों पे क्या रहोगा double bond आ रहोगा इसका structure है कि अब open structure बना के देखें तो किस तरह का बनेगा यह हमने क्या बना कि carbon लिख दी है कितने 17 carbons लिखने है 17 carbons कैसे होंगे 7 और 4 यह हम यहां से count कर लिए 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 और 4 कितने हो गए 16 और यह 17 17 carbon पूरे कर दी है फिर हमने क्या करने शो करने कि किस कि carbon के उपर double bonds है तो पहले हम देखते हैं कि carbon number किस के उपर है carbon 1, 8 और यह 9 carbon number 9 पे double bond है 9, 10, 11, 12 12 number carbon पे क्या है double bond है तो यह हमने शो कर देखने कि 9 और 12 के उपर क्या आ रहा है तो इसमें क्या होगा कि double unsaturation आ रही है कि 1 carbon number 9 पे double bond आ रहे है 1 carbon number 5 पे double bonds आ रहे है next example आती है कि saturated fatty acids की saturated fatty acids सबसे मशूर होते हैं इनके formula भी कुछ straight forward होते हैं कि हम इनको ऐसे open structure में लिखेंगे तो time waste हो रहा है वरना उससे फाइदा नहीं हो रहा reason क्या है सारे bonds यह जैसे है सिर्फ हमें क्या रहा है CH2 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 की लंबी chain बनाते जा रहे हैं तो इसी लिए इनके open structures नहीं लिखते होते हैं अगर कभी लिखने भी होते हैं बापी जो बड़े chain वाले होते हैं उनके open structure page के उपर जगा भी नहीं होती इतना लिखने की Bioteric acid Bioteric acid कितने carbon होते हैं 4 total carbon होते हैं इसके butter के अंदर होता है Bioter का मतलब 4 होते है तो यह एक और यह तीन कितने होके 4 carbon होते हैं Palmatic acid Palmatic acid में कितने होते हैं 15 carbon chain होती है साथ COOH होता है याद रिखने के लिए mostly मैं तो ही कहता हूँ आप इसको जैसे P से 15 होता है और P से 15 होता है तो आपने यह note कर लेना है कि दोनों के 15-15 carbon होंगे कि इसमें Palmatic acid में Steric acid की बात करें कितने होते हैं 17 carbon होते हैं सीन से 17 होते हैं तो इसमें 17 carbon की chain होगी COOH आ जिएगा Loric acid होते हैं C11, X23 और COOH होता है तो यहां तक आपका complete हो जाता है कि हमारे पास क्या है जो fatty acids हैं वो कौन कौन सी property देते हैं तो यहां पर मैं देखा solid भी बना सकते हैं वो liquid भी बना सकते हैं और उसके इलावा क्या होता है उसके दन्यान की चीज़ हो सकते हैं कि वो semi-solid क्या होते हैं acid भी हो सकते हैं super lipid में next type आती है हमारे पास waxes wax जो है हमारे अगर देखें तो वो एक किसम का gel-like material होता है solid lipid की type होती है और अर्स की जो chemically इसको करें बताया रहे तो क्या होता है यह acid होते है fatty acids with high molecular weight monohydric alcohol कि ऐसी alcohol होगी monohydric होगी 1 OH होगा उसमें और बहुत जाता बड़े molecular weight की होगी बहुत लंबी chain वाली alcohol होगी अब यहां पे इसका general structure अगर देखें तो क्या होगा यही होगा एक तरफ acid आ जाएगा RC00OH या RC00OH और दुसरी तरफ क्या आएगी alcohol आएगी ROH इसके साथ रहे डैश लगा है और साथ क्या है high molecular weight carbon chain वाला है reaction के वाल यह दोनों का ester formation का और हमारे पास यह ester की शकल बांग जाएगी कि यहां भी क्या होगा RC00OH और यह alcohol का O और R- ठीक है high molecular weight यहां बहुत लंबी chain इतर भी जा रही होगी बहुत लंबी chain fatty acid site और भी जा रही होगी अब examples देखते हैं wax की कौन पहुंची example है अगर रियर लाइफ में देख रहे हैं तो यहां पे waterproofing करनी होती है मिसाल के तौर पर पत्ते होती है द्रफतों के उनकी आपने देख वहाँ दो layers होती है एक उपर वाली layer होती है एक नीचे वाइट साइड होती है जो उपर वाली side होती है और नीचे वाली side चमकदार नहीं होती उसके उपर कह लेगी होती है cuticle की layer होती है wax की type होती है वह cuticle उसको shine भी देती है waterproof भी करती है और साथ यह करती है उसको protect करती है कि उसके पर रगड भी ना पढ़िये ठीक है next इसी तरह की examples हो रहे है यहां पर लिख होई beeswax beeswax क्या होती है मोम होता है उसको हम नहीं आप एक्स्लेंग करेंग कि it contains ester होती है उसके अंदर कि अगर वह यही वैक्स है तो यहीं एस्टर से मिलके बना होगा लेकिन क्यूंके वह complex mixer है तो हम उसमें से सबसे ज़्यादा माउंट में चीज होगी उसको भी consider करेंगे कि यह उसका chemical formula है लेकिन वैसे क्या होगा मुक्लिफ चीज़ों का combination होगा तो यहां पर mention गियाव है उसमें जो सबसे ज़्यादा मिलती है वह क्या होता है ester होता है 24 से लेके 30 carbon वाली alcohol का होता है फिक यहां पर एक मिसाल दिया मिसाल कॉनसी है भी कि मेरी साइल alcohol एक होती है क्या होती है hydrogen 61 होते है और साथ उसके क्या लगा होता है यह alcohol जो होती है उसके साथ palmatic acid क्या लगा होता है ester बनाया होता है अब यहां पर उसको किस्ता लिखेंगे यह हमारे पास palmatic acid है C15, H31, C double bond O और साथ यहां पर क्या होगा O ठीक है और साथ C30 H61 जैसे अमने यहां पर दिया है कि Acid का OHS रमूब कर देंगे Acid के OHS रमूब होगया और साथ उसके क्या लगा लगा लिखा साथ इसके क्या लगा लिखा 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 स्परमेस ATI जो है जो हमारे पास एक और वैक्स है जिसमें क्या होता है contain होता है 16 carbon होता है वाली chain होता है और X कितने होता है 38 होता है पाल्मेटिक Acid के साथ इसका Acid होता है यहां में भी वही चीज़ इसका Actual Formula नहीं है जो इस Wax के अंदर सब चाहिज़ जादा माउड में मिलता है वह यह वाला Acid होता है इसका Formula क्या होता है पाल्मेटिक Acid हमने ली दिया C15, H31, C double bond O OHS से रिमूव कर दिया इदर से अलकॉल उसके साथ जोड दी C16, H38, OHS वाले यह इतना है पड़ा और H रिमूव करके हमने bond बना दिया था तो यहां पे आपका Topic complete होता है कौन सा Simple Lipids का कि हमने दोनों लिपिट्स देखे हैं यहां पे कौन से वाले एक लिपिट्स थे हमारे पास Simple में Triglisrite वाले और एक हमारे पास कौन से वैक्स वाले Fatty Acid जो होगा वो उसको क्या करेगा consistency बताएगा जितने जादा saturated उतना solid जितना कम saturated उतना भी होगा liquid phase की तरफ चलता जाएगा next topic है हमारे पास compound lipids का compound lipids के अगर बात करें तो वहां पे कितने आपके तीन हमारे पास lipids हैं जो most common example है वो कौन-कौन से हैं Phospholipids Glypolipids और Sulfolipids Phospholipids इसमें सबसे एहम तरीम topic है कि most detailed आपके topic यहां पे जो course outline उसमें दिया वह है तो यहां पे हम सबसे पहले Phospholipids को देखते हैं कि Phospholipids किस तरह काम करते हैं और उतने structure कैसे होते हैं Phospholipids की दो टाइप है हमारे पास कौन-कौन सी है उतने नाम होते है glycerophospholipids यानि कि वह glyceride वाले होंगे जैसे triglyceride होते हैं उस तरह का structure होगा उसमें हम क्या करेंगे Phosphate group attach करवा देंगे जिसको क्या कहेंगे दूसरा हमारे पास क्या होगा सफिंगो Phospholipids होगा उसमें glycerol की जगह पे क्या होगा सफिंगो C हमारे पास compound होगा वो attach किया होगा तो इस तरह हमारे पास क्या होगी दो टाइप्स बनेगी glycerophospholipids और सफिंगो Phospholipids नेक्स राक है किसके उपर glycerophospholipids पे glycerophospholipids जो है क्या होते हैं कि इसकी तरह triglyceride की तरह glycerol होती है और साथ क्या होता है fatty acid के साथ लेकिन क्या होता है एक जो एस्टर होता है fatty acid के साथ उसको replace कर देते हैं हम किसके साथ phosphate group के साथ replace कर देते हैं एक structure नीचे बनाया है वा उसका general किस तरह का structure है वहाँ पे तीन कार्बन वाली अलकोहॉल है जिस पे कंसक्टिव O.S. थे जो हमने पहले भी structure बनाया है उस structure में क्या थे हमने कहा थे यहां पर यह एस्टर बनाया थे हमने fatty acid के साथ fatty acid की एस्टर है पर पहली carbon पर भी एस्टर है दूसरे carbon पर भी एस्टर है और इसका नाम क्या बन जेगा फिर फॉस्फिटीडेट बन जेगा ठीक है। फॉस्फिटीडेट किस तरह होगा कि यहां पे नेगिटिव मैं लगाए मेंगी यह एसिड फॉर्म है और इस acid में से hydrogen निकाल दें तो इसके नाम के आफर में क्या आज़त होता है एट आपका होता है ठीक है और अगर यहां एक्स यहां पर स्क्राइब इस वहां पर होता है तो यह सारा हिस्सा क्या है पोलर रीजन होगा है तो यह सारा हिस्सा क्या है बने हमें होंगे तो ये क्या ओँका पोलर रीजन होगा वाटर के साथ इंट्रेक्शन शो करेगा हाइड्रोफिलिक भी इसको बोलते होती है दूसरा पार्ट हमारे पास को सब्सक्राइब नॉन पोलर पाँदर आसे में हो वाडर से इंट डृक्षन नहीं करते अंगर वह वाटर से इंटरेक्षन नहीं करते तो फिर क्या होगा यहां पर निदर क्षिछ नहीं बारेगी यह प्र कित यह प्रिति होगी ही यह हेंब बाध। बहुटाहिक इसको फिक्ट्र एसे भी पढ़ेंगे जहां पर क्या हो गया यहां पर बैंड हो रहा हूगा ठीक है बैंड कम अन्य चैन को टेड़ा करके दिखाते हैं कि यहांपर क्या है रोटेशन हो जती है अब non-polar है तो यह क्या होगा हाइड्रोफोबिक होगा यह पानी से दूर भागेगा यह पानी के करीब की तरफ जाया करेगा चिक है तो यह हमारे पास जनल स्ट्रक्टर होगे गलिसरो फॉस्फो लिपिड्स का या फॉस्फो लिपिड्स की जो एहम तरीन क्लास होती है अब यह जो फॉस्फो लिपिड्स है इनका जो रियल लाइफ के रोल है वह सबसे जादा एहम है कैसे है कि जो सबसे एहम जिए सेल मेंब्रेन बनाती हो तो जिन्दा चीज के लिए फॉस्फो लिपिड्स इंतहाई एहम हर जिन्दा चीज में फॉस्फो लिपिड्स होगे क्य यहां से पुराने जमाने कि वहाते है प्रिए प्रचचीं वह भावनुनान और हमोय का है गो चे हिसके वर सब्सक्ट्ट का here, वह हुआ है त मैन कि यह इस तब्सक्ट के लिए गई दिठेंगे कुछ और सब्यूनिट्स अटैज करवा देंगे और सब्यूनिट कहां पर अटैज करवाएंगे हम यह जो उसका oxygen free है प्राइब इसके उपर हम क्या करवा सकते है कोई भी और सब्यूनिट X अटैज करवा सकते है जिससे वो further phospholipid की type बनती जाएगी ठीक है तो आगे हम देखते है क्यों क्यों से type बनती है कि अगर उसके साथ क्या लगा दीजए फॉस्पेटेडाइल कॉलीन लगा दिया जाए उसके साथ इस जगह पर यह जो X है इसकी जगह पर हम क्या लगा दें कॉलीन अटैज करवा दें तो पर इसको नाम क्या वाजए था लैसेटेडाइल कॉलीन अब यहां पर क्या होगा फॉस्पेटेडाइल कॉलीन की से लिखेंगे हम फॉस्पेटेडीक एसीड का फॉर्मूला पहले लिखेंगे र-C-double-o और फिर यहां पर क्या लिखेंगे दें कब भी पेपर के उपटनी जगह नहीं हो दिख्या हम उसको इतनी बड़े लिख सकें तो हम जा करते होते हैं इसको इस साइड भी लिख सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं होता दोनों स्ट्रक्चर सेम होते हैं तो सिर्फ इस स्ट्रक्चर में चेंज गया है वैं दोनों स्ट्र आपके Colleen अटेश करवा दिये, तो यह Colleen क्या करेगी, इसके नहीं चीज बना देगी जिसमें नहीं प्रॉपर्टी जाज़ेंगे और वो क्या नाम बनेगा उसके लेसितिन बनेगा, सेकेंड हमारे पास Compounds होते हैं, वह कहुंच होते हैं, क्या होते हैं, जो Phosphatedide compound यहीं जो यह बना हिस्स है, इसके साथ अगर हम क्या इसे अटाइच करवादे हैं, एफनोलमाइन अटाइच करवादे हैं, एफनोलमाइन एक और अगर यह अटाइच होगा, तो इसका नाम क्या इसका नेगा फिर Caffealine बन जाएगा, अब Caffealine के अंदर फरेक क्या होगा, इन दोनों के अंदर करवादे हम स्टडिल करें, तो दोनों बिल्कुल सेम स्ट्ट्ट्टर हैं, दो कारबन वाली चेंड, उसके आगर अटाइच के वह नाइट्रोजन और चारों गलेंसी अब आपन जाएगा, जो लेसे थी ने, उसमें कॉलीन है, कैफिलीन में क्या है, अब एफनोला माइन के ऊपर यहां पर क्या लगाया थे, न एक्स तरी लगाया थे, अगर में इसको ओपर लिखू तो ऐसे बनेगा थे, एच जिस तरफ एच और एक एच इस तरफ, क्या क्य एच की जगा पर क्या लगा थे, मैं उन्हें थे, लगा दिये हैं, कि यह एथनोला माइन के साथ, अगर ट्राइमिथाइल करते हैं, तो इसको क्या पर बोलेंगे, कॉलीन, बोलेंगे, छिक है, लास्ट हमारे पास आप है, एथर लिपेड्स, एथर लिपेड्स के अंदर क् इन में structure थोड़ा सा और different का दियेगा, थोड़ा सा और modify का दियेगा, इन दोनों structure को, कैसे modify कर देंगे, क्या एथर लिपेड्स करवा देंगे, अब कैसे attach करवा नहींगे, उसकी example, every compound के group है बड़ा, वो हमारे पास कहा होते है blood, नाम से उसके पर दो प्लाजमा में होते है, यहां पर क्या करेंगे यह वरी carbon chain वैसे की वैसे इस जगह के ऊपर यह esther की जगह पर हम क्या करवा देंगे Ether group अटेच करवा देंगे esther क्या होता था esther होता था यह carbon से लेके oxygen और दूसरे carbon के double bond तक इस group को क्या बोलते होते हैं ester बोलते होते हैं जहांपे एक carbon, oxygen, carbon, double bond oxygen और फिर उसके आगे कोई चीज़ अटेच करवाते हैं तो इस group को क्या बोलेंगे हम ester बोलेंगे चीक है? दोबार यहांपे लिखते हैं ester किस तरह बलता होते हैं एक carbon, oxygen, c, double bond, o और आगे कुछ भी attach करवाते हैं तो इस group को क्या बोलते होते हैं ester बोलते होते हैं इसको change करवा देगे हम किस के साथ? ether के साथ ether group क्या होते हैं? ओ, दोनों साइड पे क्या हो? carbon group attach करवाते हैं तो इसको क्या बोलते होते हैं? ether बोलते होते हैं कि उस carbon पे double bond oxygen नहीं होगा चिक है तो यहां पर हम ने क्या करवाया दिया ether group attacks करवा दिये कि carbon oxygen और फिर आगे क्या है direct carbon आ रही है और फिर double bond कि वो unsaturated वहां पे ether अपड़ा और साथ हम ने क्या करवा दिये कि carbon chain आगे चलती जा रही है यहां पी वोई carbon की chain चल रही है phosphate group attacks करवा दिये और आगे क्या अटाइच करवा दिये तो इस तरह के compounds हमारे पास क्या होते हैं ether lipids के अंदर आते हुते हैं कि इनको हम क्या कहते होते हैं प्लास्मा एउजिंस की example के अंदर पढ़ते होते हैं और हमने कहां कि यह कहां पर होंगे plasma के अंदर मिलते हैं हमारे पास phospholipids के अंदर सफिंगो फॉस्पो लिपेड्स की के हमने देखना है अब इसका नाम कहें सफिंगो फॉस्पो लिपेड्स तो इसके अंदर क्या होगा तीन चीज़े होगी सफिंगो सीन होगी फॉस्पेड होगा और साथ क्या होगा महरे पास वह लिपेड्स की टाइप बन जाएंगे तो यह इनका नाम है और आगे इसके देखते हैं कि अगर केमिकल फॉर्मूला बनता है तो क्या बनता है इसका कि इस आर दा फॉस्पेट डेरिवेटिवस ओफ सफिंगोसीन सफिंगोसीन ऐस सच खुद भी एक लिपेड होता है देखते हैं और फिर उसके बाद यह इनका लिपेड इनका लिपेड तरह लिए ताकि इस सब्सक्राइब पहले यहां वली गलिसरो फॉस्पोली उसके साथ मैच कर सके तो वहां पर तीन गार्बन चेन होती है इसके उपर वही वेलेंसी पूरी की हुए है यहां पे तीन साइट पर बॉंड है तो एक एच इसके दो साइट पर है तो इसके साथ CH2 आजेगा इदर ओएच लगा है इदर भी ओएच है यहां पे अमाइनो डेरिवेटिव होता है अमोनिया के ग्रूप्स लगाया भी होते है उसके आगे फर्दर भी इसकी मॉडिफिकेशन हो सकती है लेकिन जो बेसिक त्रीं स्टुक्चर होगा वहां पर क्या होगा NH3 पॉजिव देगी युद देगी और पर कितने हैं और कार्बन सरफ कम्प्राइब को सहाथ हम ब् moisture पंदर कार्बन वाली क्या है किया किया है अब सफिंगयो सीन को क्या करते हैं पर सुपरिसके नाम को क्या खि radicals सपिंगो सीन का हमने क्या बदानाना हैuks फॉस्पेट लईवेटिव बनानाना है Phosphate derivative बनाने के लिए हम क्या करेंगे ओएउस के साथ के साथ क्या करवादेंगे फॉस्पेट फॉस्पेट्ग डा Official संब जरादेंगे जैसे हम किसमें करते थे गलीसरो फॉस्प teeth करते त तो यहां पे मैं इसको सफिंगो सीन का डेरिवेटे बना रहा हूँ कोचा सफिंगो सीन फोस्पेट ठीक है अब सफिंगो सीन बनाने क्लिक नें क Goldman भ 미िंगे सबनी हुग है साथ क्याल है कि इदर O negative इनके उपर दोनों पर आ दियेंगे और यह हमारे पास क्याल आगिया phosphate group अटेल्स करवा दिया हमने अब इस phosphate group के बाद ही क्या बढ़ने phosphate derivative of sphingocene या sphingocene 1 phosphate next क्या इसकी example दियोगी है यहां पर example क्या है पड़ी sphingomyelin sphingomyelin के अगर बात करें तो यह सेम वही उपर वाला structure है बस थोड़ी सी क्या है modification की हुई है कुछ जगों के उपर कैसे modification की हुई यह सारा structure वही उपर वाला हिस्सा तो वही है second part के अंदर यहां से सेम वैसे का वैसे phosphate group attach किया हुए और इस phosphate के साथ आगे क्या चीज़ attach करवा दिया है कॉलीन attach करवा दिया है यहां पर बढ़िया कॉलीन का structure CH2 CH2 और फिर क्या NH और उसके रतीत क्या होंगे तीन CH3 group attach किये होंगे तो इस का compound का क्या होता है सफिंगो-myelin होता है और इस portion को इसके क्या मोलेंगे फॉस्फोकोलीन बोलेंगे यहां पर क्या होगा सफिंगो Syn में ऐस्फोखोकोलीन attach करवागा यहां पर एक acidzyć group attach करवा Ó Lein जैब 가지 होते हैं शन पर myelin बोलते होते हैं next type है हमारे पास कौन सी ये दो टाइपस रहेंगी है कौन सी glycolipid और sulfolipid glycolipid और sulfolipid तकरीबन एक जैसे compounds होते हैं ये क्या होते हैं glucose या sugar के derivatives होते हैं किसके साथ ये ही हमारे पास जो सफिंगो सीन हो गई या और लिपिट्स हो गए उनके साथ अब यहां पर क्या होगा पहली चीज में इसके इसके डिडेक्शन में लिखा है glycolipids के they are known as glycolipids के सफिंगो सीन वाले लिपिट्स के अंदर अगर हम कहीं पर sugar अटेच करवा दें तो वहां पर क्या बन जाते हैं वह glycolipids बन जाते हैं also called cerebiroids इनको क्याते होते हैं cerebiroid आपने पहले भी सुनों कि cerebrium कहां भी होते हैं brain में होते हैं जहां पर neurons बहुत साथ होते हैं तो most cases में यह क्या होते हैं neurons के जो लिपिड की sheet होती है जो क्या करती है उसको वह electrical insulator के तौर पे काम करती है कि जो current उसमें से क्या हो disturbed ना हो पास होते हुए दूसरी नर्ग के साथ attached ना हो जो current जो उसको insulate करती है जिसको myelin sheet क्याते है वह उसमें क्या होते है glycolipids होते है यह अगर जो जो पोलर हैड होगा उसके अंदर क्या होगा sugar attach करवा है तो वह क्या बन जाते है glycolipid बन जाते है और लास्ट क्या है कि मैंने पहले बताया कि कहां मिलते होते है nerve fibers के अंदर मिलते होते है उनके ओपर coating होती है ताकि क्या होगा nerves के signal उसके साथ mix ना हो जाए अगर दोनों के signal match हो जाएंगे mix हो जाएंगे तो क्या होगा दोनों एक साथ move करेंगी ठीक है लेकिन प्रॉब्लम क्या होगा यहां पर जो इसका हल निकाला वह है कि हमने क्या किया उस पर यह से लगा दी है जिए जो पर गलाइको लीपेट्स अब क्या होगा इसका और इसका signal mix नहीं होगा जब मिक्स नहीं होगा तो क्या होगा मैं इसको अकेला भी move करवा सकता हूं यह तो इनों को different direction करवा सकता हूँ क्योंकि इसने क्या किया है electrical insulator के तौर पे काम किया है Next time आपने पास कौमसी Sulfo Lipids Sulfo Lipids की बात कि रहें तो यह क्या होता है These are sugar containing lipids जैसे हमें उपर पड़े है लेकिन परिफ्य क्या होता है Sugar के अंदर क्या हम्सेज आ जाज़ती है Sulfonate group आ जाता है Sulfonate group क्या होता है Sulfuric acid derivatives या Sulfuric acid esters of cerebiroids سلف้وریfund के अंदर हम क्या कर देंगे okacea have a 3 असेड़ आड़के अड़केशन कर वा सकते हैं कहीं भी okacadى ऐसेजलผม और साथ उसमें sugar Skills कर आड़के अड़केशनिक कर वादें जैसे वह उपपर वाली एक्सपल हम यहाँ यहां परえば अड़के अड़ कर वादें इसी structure के अधर हम क्या एंड करवा दें अगर Sulfo group add करवा दें तो फिर यह क्या बने जाते है Sulfo lipids की example इनके structure इंतहाई complex होते है तो page के उपर बनानी नहीं होते है इनको इनके आपने क्या याद कि रहते हैं कि यह कौन सी जगह पे मिलते हैं और इनके function क्या होते हैं तो यह steric droids इनके क्या होते हैं Sulfuric acid esters होते हैं तो यहाँ वैपर topic complete होते है कौन सा compound lipids का स्टिरोइड और sterols स्टिरोइड और sterols group of compound ऐसा होता है कि जो normally देखने में lipid की तरह नहीं लगता जो अब तक हमें structures पढ़े थे जिसमें 3 carbon वाली chain होती है उसके साथ long chains attach की हुई होती है बलकि इसमें क्या होगा वह थोड़ से different style के होंगे और इनका formula जलिए हम सबसे पहले introduction में इसको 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 बताते हैं कि they contain a structural framework होता है उसके अंदर या एक structural nuclei होता है जिसको हम क्या नाम देते होते हैं उसका नाम थोड़नाम मुश्किल सा है इसलिए मैं इसको नहीं तीन हिस्सों में तोड के लिखा है तीन हिस्सों में इसको अगर बोलेंगे तो बहुत आसानी से याद हो जाता है क्या नाम है प्रेस का PUR-Hydro,Cyclopentano फिक है पीज्ब क्या होता है नेफ्थालीन और अगर तीन रिंग अटैक्ट हो सीधी लाइन में तो इनका नाम जी वोज साथ आरिकुछ लेकिन अगर वही तीसरी रिंग उपर की तरह प्राव पोशी ये तो फिनेंद रिन होता है अब यही फिनैंथरीन लिखा रहा है कि इसका एक यूनिट है वो क्या है पड़ा फिनैंथरीन है फिनैंथरीन में यह ए बी और सी यह तीन चीजे उसके जनल स्ट्रक्टर नीचे बनाया है अब इस सरक्र में देखें तो एक दो और तीन इस दो और इत्राइब की ताइस की तरह Hm क्या हका है वाला एक रिंग है आपड जो इसके साथ इसका नाम जोगर सुस्क्राइब ग्रवाला इसके नाम को हो CHRIS किया तो यहां कि यहां में लती की सिंट तें स्चतिर के तीस है में किया और अजिया है हुनीश आइने है नेक्स का इस है तस्पाइब कि एक अग्च यह पड़े कैसे कॉर्मण है पड़े च्छे कॉर्मण यह हो गए यहां तक ठीक है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस 10 कार्बन हमारे पास हो गए 11 12 13 14 15 16 17 तरह कार्बन वाली क्या है पड़े हमारे पास टोटल स्ट्ट्चर है इसमें नहीं होता है जैसे मैंने पहले गाया कि यह लिपिट्स की तरह नहीं लग रहे होते देखने में क्योंकि इसमें फैटी इसमें नहीं होते तीन कार्वाली चैन भी नहीं होती और आफरी क्या है इनकेस और स्टीरोड और स्टीरोड अगर स्टीरोड है तो वहां पर कैसे होते हैं इस रिंग के ऊपर अगर कुछ भी हम अटैक्स करवा दें तो यह क्या बन जाता है उस कंपाउंड उसके मुख्लिफ डेरिवेटिज आगे कंपाउंड से मुख्लिफ इस तरह के बंदे जाएंगे तो यहां पर सबसे मशूर क्या काम करते हैं कि यह हमारे पार्स होता है कि वह भली रिंग नावी हमने तीन छे काउनर वाली एक पांच काउनर वाली अब उसके बाद क्या करने इसको क्या करने तो उसके लिए क्या करते हैं सबसे पहला काम ओल है तो यहां पर एक और इस पॉइंट को पर आपने याद र तो इस साइड के हमें एक यूनिट अटाइच करवाएंगे CH और यहां पर कहा है CH 3 इस तरफ चलें तो कितने कार्बन होगी एक, दो, तीन, चार कार्बन होगी यह चार कार्बन के बाद दो आपने कैसे लिखा रहे हैं यहां फिर इसको कर दूसरे तरीके हमेरिकों यूँ भी लिख सकता हूँ एक, दो, तीन, चार, पाँच कार्बन वाली चेंड चार रही हो और एक कहां पर है साइड चेंड की तरफ जा रहा है तो यह दो साइड चेंड है ठीक है और टोटल अगर सीधी चेंड देखे तो कितनी चेंड एटाइच की होगी है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे इस तरह इसके समेत है और अगर इसको इलावा बोले तो पाँच चेंड के अदर एटाइच की हुए है तो यह हमारे पास structure होता है कि कॉलिस्ट्रोल और एक यहांपे क्या आजाता है double bond आजाता है यूजस के कहाँ पे होते हैं पहला यूजस हमने देखा कॉलिस्ट्रोल आपने सुना होगा कॉलिस्ट्रोल क्या करता है blood pressure increase करवाता है blood clotting increase करवाता है growth के विए जरूरी होते हैं प्रश्च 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 प्रश्